असलाम वालेकुम फ्रेंद्स वेलकम टू आर फैमिली मॉट्टेल विलोग आज मैं आप लूंक ले लाई हूँ एक बहुती मज़दार एक बहुती जटपट और बहुती असानी से त्यार होने वाली रेसिपी जो के आप देख रहे हैं कितना मज़े का यमी नज़र आ रहा है आलू का फर्टा आलू का फर्टा जो है वो बहुत कॉमन है हमारे पाकिस्तान के अंदर बहुत आम घरों में भी हमेशा रूटीन ली बनाया जाता है अलग-अलग तरीकों से बनाया जाता है मगर आप इसको इस तरीके से ट्राई करिएगा आपको ये इन्शालला जरूर ब इसमें जो हम ये सारी चीज़े टोटल इस्तमाल करेंगे अगर आपके पास बॉयल डालू तो फिर तो आपकी जिंदेकी बहुत यह असान हो जाएगी हम जो है वो तक्रीबन छे अलू इस्तमाल कर रहे हैं और आप देखने हैं इसको आपको इस तरीके से पील करके रखना ह अच्छे सॉफ्ट आलू बॉयल करें हम जो मसाले इस्तमाल करेंगे वो ही रूटीन घर के मसाले होंगे हरा धनिया अध्रक लसन अध्रक का पेस्ट अध्रक के जूलियन्स कटे वे हरी मिर्ची नीमबू मैं दो टेमाटर बड़े इस्तमाल करूंगी और एक बड़ी प्यास इस्तमाल करूंगी और जो मसाले जाएंगे वो हमारे बेसिक मसाले हैं हल्दी धनिया रिट चिली पाउडर और जीरा पाउडर और कुटीवी लाल मिर्चे और नमक आपके टेस्ट के हिसाब से डलेगा इसके अंदर तो आप देख लिए हम लोग अगर आप जो है वो करेंगे तो आप देखेंगे कि यह हम उस वक्त इस्तमाल करेंगे लसन अद्रक का पेस्ट जो शुरूरू में हम भुनाई के टाइम पर डालेंगे और यह प्यास के हमें स्लाइस करने हैं टेमाटर के भी जैसे आप से कहती हूं अगर आप इसको मोटा मोटा चॉप करना चा रखते हैं उतना ओयल लीजेगा जैसे आदे कप से भी कम ताकि आप इसके अंदर हम लोगों को हमारी जो प्यास है उसको हम लोगों को इतना फ्राई करना है जब तक कि वह ब्राउन हो जाएगी गोल्डन ब्राउन सी ब्राउन तो इसलिए आप जहें वह बहुत ज्यादा क करते हैं आप इसको स्किप कर सकते हैं क्योंकि हम जो हैं बाद में मसालों के साथ भुनाजीरा भी डालेंगे इसमें भुनेजीरे का भी बहुत मज़े का फ्लेवर आता है और बहुत यह अच्छी खुश्बॉा आती है अब देखें आप इसको जो हैं ओल्यां के अंदर हम तो अदले लिसन जैसे आपको बता है कि कितने वेनिफिस होते हैं हमेशा खानों में कोशिश करें इसका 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 इस्तवाल रखें और हमेशा फ्रेशली पेश्न बना के यूजज किया करें अब हम इसमें डाल रहे हैं धनिया पाउडर, रेड चिली पाउडर, कुटी मिर्चे, भुना जीरा, नमक और हल्दी, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें, मैंने तक्रीबन एक टी स्पून रखा है, और हल्दी उसका हाफ, तो अगर आप रेड चिली पाउडर जादा डालना चाहें, आप डाल सकते हैं, और कम रखना चाहें, तो आप कम भी रख सकते हैं, अब हम इसमें डाल रहे हैं टेमाटर, मैं जो हो पूरा ब्लेंड नी कर रही हूँ, क्योंकि मैंने जो हो स्किन पील आफ कर दी है, तो ये अराम से जो है, वो डिजॉल्व हो जाएगा इसके अंदर, और हमें इसका मसाला क्योंकि बनाना है, सारा अच्छ हमारा मसाला बन रहा है, इसके अंदर मैंने थोड़ा सा पानी डाला था, ताकि ये पानी से और थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए टेमाटो, और हमारी अच्छी सी पेस्ट बन जाए, एक मसाले की, ये देखें, ये किसना अच्छा आपको नजर आ रहा है, कि हमारी प्याज और टेमाटर जो है, वो ब्लेंड हो चुका है, अब हम स्टेच के उपर इसमें डाल देंगे दही, बहुत जादा पानी नहीं डालिएगा, और हमेशे याद रखें, एक साथ कभी भी जादा पानी ना डालें, पानी जो है वो ग्राजुली भी आड़ किया जा सकता है, ये को आलू के साथ हमेशे अद्रक का इस्तेमाल करना चाहिए, अब हम इसमें जो है वो तकरीबन, ये हम लोगों ने तकरीबन, हाफ कभी हाफ, हमने जो है वो पानी लिया है इसके अंदर, और इसको थोड़ा सा हम पकाएंगे, जिब तक कि इसका पानी थोड़ा सा ड्राई हो होता है, आप इसको पराटे के साथ काएं, चपाती के साथ काएं, अगले दिन आप चाहें तो इसका जो है वो सैन्विज भी बना सकते हैं, ब्रेड में इसका सैन्विज भी बहुत मज़े का बनता है, हम लोग तो अकसर घर में हमारा अगर आलू का भृता बच जो है वो ब कि जैसे मैं बतातीDeैय चोंगे लों गारों लोगं को ãशता हैाई मना नहीं होता मगर आहतियात के साथ कहना चाहिए क्युकि इसका अग्लाइसमेंक इंडिक्स घैठाय होता है 良 सकाय हो आफ़जब का फंदीन लेवर को इन बड़ाती है तो आप इसको solid slit देखे जो है वो मिर्शे रख लें और फिर आप इसको easy remove कर सकते हैं अगर आप ज्यादा मिर्शे नहीं खाते हैं यह देखें इसको इसके साथ mix करके यह कितना खुबसूरत हमारा जो है वो बहुती मज़दार लजीज आलू का बढ़ता तयार हो चुका है और इसको जो है वो serving के time पर या वैसी आप डिश पर निकालना चाहें तो आप इसके पर lemon squeeze करके खाएं बहुत मज़ेका लगता है